पिछली बार भी बाबा हम सबको एक कार्य दे गए थे, उस पर ध्यान देना है सभी को। छोटे बड़े सभी स्थानों को चैतन मन्दिर बनाना है। जो भी भाई बहनें आए हैं सभी संकल्प करें, मुझे अपने घर को भी चैतन मन्दिर बनाना है। आज का संदेश सभी ने सुना है। बाबा ग्लोब पर खड़े थे दादी के साथ ऊंचाई पर। हम सब जानते हैं संसार में दुख अशांति बहुत बढ़ती जा रही है। हम अपने घरों के सेंटर्स के वातावरण को ऐसा सुंदर और आकर्षक बना दें, आने वाले समय में जिसके भी कदम उस स्थान पर पड़ जाएं, उसके दुख दर्द समाप्त हो जाएं। इतना ही नहीं, हमारे इन पवित्र स्थानों से ऐसे वाइब्रेशंस फैलते रहें कि उस सारे क्षेत्र में ही सबके दुख अशांति और तनाव नष्ट होने लगें। अपने घर में सभी लक्ष्य बनाएं, 5 बार कम से कम बैठकर, इसमें समय नहीं लगता, 1-1 मिनट इसी स्मृति में रहेंगे, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूं। ये हमारी स्वमान की साधना है। बिना साधना किए, बिना मेहनत किए, बिना बार बार अभ्यास किए हम इस स्वरूप को प्राप्त नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? बाह्य वातावरण, अपने अंदर छुपी हुई अनेक विकृतियां, जनम-जनम के विकर्मों का प्रभाव हमारी शक्तियों को दबाए रखता है। यदि हम बार-बार अपने को याद दिलाएंगे, तुम्हारे पास परमात्म शक्तियां हैं, अपने को याद दिलाएं, तुम मास्टर सर्वशक्तिमान हो, तो हमारी सभी शक्तियां कार्यरत रहेंगी, एक्टिव रहेंगी और इन शक्तियों से फैलने वाले वाइब्रेशंस चमत्कार करेंगे, क्योंकि सबसे पावरफुल वाइब्रेशंस मास्टर सर्वशक्तिमान की स्मृति से ही फैलते हैं। सभी अपने अंदर मानसिक रूप से मन बना लें कि हमें अपने अपने घर में कम से कम 5 बार ये अभ्यास करना है। बहुत सारा समय हम बहुत समस्याओं से युद्ध करने में व्यतीत कर देते हैं। बहुत सारा हम अपना समय उन सब बातों को समाप्त करने में लगा देते हैं जो आएंगी ही नहीं। यदि हम मास्टर सर्वशक्तिमान का अभ्यास करें, हमारा समय बच जाएगा, हमारी कार्य क्षमता बढ़ जाएगी, हमें ऐसा लगेगा हमें इस स्थिति तक पहुंचना है, हमें ऐसा लगे कि सब कुछ करते हुए भी जैसे कि हम कुछ नहीं करते।